Hello students, welcome to the video lecture series of Fundamental of Mechanical Engineering and Mechatronics subject. Uh, जैसा कि आप जानते हैं फर्स्ट ईयर सिलेबस में, फर्स्ट ईयर करिकुलम में आपको लगभग सारे ब्रांचेस के बेसिक्स बताए जाते हैं। तो ये सब्जेक्ट जो है ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग ब्रांच के बेसिक्स को डील करता है। आज पहला लेक्चर है, इसमें सिर्फ Introduction लेंगे हम सब्जेक्ट का, एक ब्रीफ Introduction कि क्या-क्या कंटेंट हैं इस सब्जेक्ट के और किस तरीके से हमको इसको कैरी करना है। तो अगर हम सिलेबस की बात करें, सब्जेक्ट के सिलेबस की बात करें, तो यूनिट वन जो है उसमें है Introduction to mechanics of solid. Mechanics of solids का Introduction है। अब यहाँ एक वर्ड है मैकेनिक्स, इसके बारे में आप पहले से जानते होंगे। What is mechanics? तो आपने प्लस टू में पढ़ रखा होगा कि mechanics is the subject which deals with forces and their effects on various types of bodies. Basically, uh, various types of bodies क्या, uh, it is basically, uh, focused on solids. तो मैकेनिक्स सॉलिड्स पे लगने वाले फोर्सेस और उनके इफेक्ट्स की स्टडी है। किस तरीके के आ, आ, आपने क्वेश्चंस पढ़े होंगे कि भाई एक बॉडी है, सॉलिड बॉडी है, ये एक किसी प्लेन सरफेस पे रखी हुई है या इंक्लाइंड पे भी रखी हुई है, वेट इसका डब्लू है या दस न्यूटन है, तो ये सरफेस से कितना रिएक्शन इस पे लगेगा। तो आप फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करते थे और वहाँ से इक्विलिब्रियम इक्वेशंस वगैरह लगा के आप रिएक्शन कैलकुलेट करते थे। या एक बॉडी है, एक पुली से कनेक्टेड है, इस तरीके से एक पुली से कनेक्टेड है, एक डब्लू वेट, तो इस पुली के जो रोप है, इस रोप के अंदर कितनी टेंशन प्रोड्यूस होगी, ये टेंशन कैलकुलेट करना भी आप इसमें पढ़ चुके हैं। तो बेसिकली मैकेनिक्स सब्जेक्ट में आप फोर्सेस की स्टडी करते थे, फोर्सेस और उसके जो इफ़ेक्ट्स हैं कि कोई फोर्स या लोड या वेट वो कितना इफ़ेक्ट डालेगा अपने सराउंडिंग पे और सराउंडिंग्स क्या इफ़ेक्ट डालेंगे फोर्स पे या बॉडी पे। That was dealt in mechanics. इस, इसमें आपने दो, दो चीज़ें पढ़ी होंगी मैकेनिक्स में, दो पार्ट पढ़े होंगे। एक पार्ट रहा होगा स्टैटिक्स और एक पार्ट रहा होगा डायनेमिक्स। स्टैटिक्स में आप उन रिजिड बॉडीज़ के पे की स्टडी करते थे जो रेस्ट पे हैं, और डायनेमिक्स में आप बॉडी की मोशन की स्टडी करते थे। जैसे कि इस तरीके के क्वेश्चन की एक बॉडी है, वो इनिशियली you velocity से चल रही थी, इस पे किसी फोर्स की वजह से ए एक्सेलरेशन एक्ट कर रहा है, तो टी टाइम बाद ये कितनी दूरी चला जाएगा या टी टाइम बाद इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, ये सारी चीज़ें डायनेमिक्स में आती थी।
तो मैकेनिक्स में अभी तक जो आपने पढ़ रखा है बेसिकली वो सॉलिड्स पे लगने वाले फोर्सेस उनके इफ़ेक्ट की स्टडी अगर सॉलिड रेस्ट पे है या सॉलिड मोशन में है, ठीक है? वहाँ की मैकेनिक्स से यहाँ की मैकेनिक्स डिफरेंट किस तरीके से है? अभी तक जो आप सॉलिड्स पढ़ते थे those were ideal solids and ideal solids were suppose to be rigid bodies ठीक है? तो अभी डिफरेंस ये है कि अभी तक जो बॉडीज़ आप पढ़ते थे, जिन बॉडीज़ की मैकेनिक्स आपने पढ़ी है, वो रिजिड बॉडी होते थे। रिजिड बॉडी का मतलब फोर्स लगाने पे बॉडी के अंदर किसी तरीके का कोई डिफॉर्मेशन नोटिस नहीं किया जाता था, है ना? यानी कि फोर्स लगाने में बॉडी की लेंथ आपकी नहीं घट, घटती बढ़ती नहीं थी, इस तरीके की चीज़ें नहीं होती थी। बॉडीज़ जो है वो रिजिड बॉडी हुआ करती थी। अभी लेकिन इस, अभी यहाँ पे जो आपको पढ़नी है वो मैकेनिक्स ऑफ रिजिड बॉडी नहीं नहीं पढ़नी, आपको मैकेनिक्स ऑफ डिफॉर्मेबल बॉडीज़ पढ़नी है। डिफॉर्मेबल बॉडीज़ का मतलब फोर्स लगाने के बाद बॉडीज़ थोड़ी बहुत डिफॉर्म होंगी, ठीक है? डिफॉर्म का मतलब फॉर एग्जांपल ये एक बॉडी है, ये एक बॉडी है, लेट से ये एक सिलेंडर है या बार है, और इस इस मेटल बार, बार पे इधर पी फोर्स लग रहा है, इधर पी फोर्स लग रहा है, इक्वल एंड अपोजिट दो फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं। तो इन फोर्सेस के एक्शन में अगर इसकी इनिशियल लेंथ एल थी तो इसकी लेंथ थोड़ी सी इंक्रीज कर जाएगी, डेल्टा एल से लेंथ इनकी बढ़ जाएगी, क्योंकि फोर्स जो है वो पुल फोर्सेस हैं। तो अगर डेल्टा एल से लेंथ बढ़ जा रही है तो ये किस वजह से बढ़ती है? फोर्स की वजह से। फोर्स पुलिंग नेचर का है तो लेंथ इसकी इंक्रीज हो रही है। इस केस में बॉडी के अंदर कितना स्ट्रेस डेवलप हो रहा है, तो स्ट्रेस आपने पढ़ा होगा कि अगर क्रॉस सेक्शनल एरिया ए है और पी फोर्स अप्लाई हो रहा है तो स्ट्रेस होता था force upon area. Delta L से लेंथ बढ़ गई है तो एक चीज़ होती थी स्ट्रेन, वो होती थी change in length upon original length. फिर आपने पढ़ा होगा कि ये जो स्ट्रेस होती है ये स्ट्रेन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, और जब ये प्रोपोर्शनलिटी हटती है तो एक कांस्टेंट आता है जिसको मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, जिसको आप अभी तक वाई से डिनोट करते रहे होंगे, strain modulus of elasticity times strain हो जाती है। ये मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी बॉडी की प्रॉपर्टी, इस तरीके की चीज़ें आपने पढ़ रखी होंगी प्लस टू में, ये सब चीज़ें भी आपने पढ़ी होंगी। तो हमारी शुरुआत जो है वो यहीं से होगी, ठीक है। डिफॉर्मेशन ऑफ सॉलिड, सॉलिड्स की डिफॉर्मेशन की स्टडी होगी। अब उसमें स्ट्रेस को थोड़ा और एलेबरेट करेंगे कि भाई कितने तरीके की स्ट्रेस होती है, कितने तरीके से बॉडी डिफॉर्म हो सकती है। जितने टाइप से बॉडी डिफॉर्म होगी उतने टाइप टाइप की स्ट्रेस होगी, उतने टाइप की स्ट्रेन होगी, उतने टाइप के ये कांस्टेंट होंगे, ठीक है। प्रोपोर्शनलिटी तो तब भी रहेगी।
या किसी बॉडी पे हम फोर्स लगा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, तो कैसे स्ट्रेन इसकी बढ़ती जाएगी, एक टाइम एक पॉइंट के बाद ये ब्रेक भी कर जाएगा, तो उस स्टार्टिंग से लेके वहाँ तक की क्या कहानी होगी, कैसे कैसे इसके अंदर चेंजेज आएँगे, वो सारी स्टडीज़ आपकी मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड में या मैकेनिक्स ऑफ डिफॉर्मेबल बॉडी में डील की जाएँगी। इसी की स्टडी आपको फर्स्ट यूनिट में करनी है, ठीक है। सेकेंड यूनिट आपकी है Introduction to IC engine and RAC. IC engine, IC engine होता है इंटरनल कंबशन इंजन, आरएसी होता है रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग, ठीक है। तो इस, इस, इस यूनिट में दो चीज़ें हैं, एक आईसी इंजन की स्टडी है, एक रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग की स्टडी है, बेसिकली Introduction है। अब यहाँ थोड़ा सा आपको अगर आइडिया हो कि इंजन क्या होते हैं, तो इंजन वो मैकेनिकल डिवाइसेस होते हैं जो कि किसी सिस्टम में पावर सोर्स का काम करते हैं, या आ, ये कह लें कि वो वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइसेस होते हैं जो मैकेनिकल वर्क किसी बॉडी को प्रोवाइड करते हैं। फॉर एग्जांपल, अब एग्जांपल क्या आईसी इंजन की ही बात करें तो हमारी व्हीकल्स जो हैं, ये हमारी ऑटोमोबाइल है। अगर ये हमारा ऑटोमोबाइल एक सिस्टम है तो हम इसके अंदर क्या करते हैं, फ्यूल ऐड करते हैं। ये फ्यूल इंजन में जाता है और इंजन के अंदर बेसिकली क्या होता है, फ्यूल बर्न होता है, ठीक है। फ्यूल बर्न होता है तो <clears throat> उससे हीट लिबरेट होती है। उस हीट के लिबरेशन से इंजन के अंदर अगर आपने सुना हो तो एक, एक पिस्टन होता है। वो पिस्टन किसी तरीके से एक प्रॉपर सिस्टमेटिक अरेंजमेंट के थ्रू ये पिस्टन जो है नीचे ऊपर रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है और इसी पिस्टन से एक क्रैंक शाफ्ट जुड़ी होती है। जब ये पिस्टन रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है तो ये क्रैंक शाफ्ट रोटेट करती है इस लिंक के थ्रू। जब ये क्रैंक शाफ्ट रोटेट करती है तो हमको एक रोटरी मोशन मिल जाता है और इसी रोटरी मोशन को हम फर्दर अपने व्हील्स तक ट्रांसफ़र कर लेते हैं इन अ कंट्रोल्ड वे, ठीक है, गियर्स के थ्रू, क्लच के थ्रू, एक्सेलरेटर्स के थ्रू। तो इस रोटरी मोशन को पैदा करने के लिए जो हमें काम करना पड़ता है, जो एनर्जी है वो कहाँ से प्रोड्यूस होती है, वो इस फ्यूल को बर्न करके, इंटरनली कंबशन करके, that's why it is internal combustion engines, internally fuel का कंबशन करके हीट प्रोड्यूस की जाती है। वो हीट, वो एनर्जी यूज़ की जाती है इस, इस, इसको, इस क्रैंक शाफ्ट को चलाने में, या ये कह लें कि इनडायरेक्टली हमारे व्हील्स को मूव कराने में, व्हील्स को रोटेट कराने में। तो गाड़ी को चलाने के लिए जो काम है, है ना, जो काम या जो पावर की रिक्वायरमेंट है वो कौन फुलफिल करता है, वो कौन सप्लाई कर रहा है, वो ये इंजन सप्लाई कर रहा है, ठीक है। तो that is why this component is an engine, ठीक है।
और चूँकि कंबशन इंटरनली हो रहा है तो that's why it is internal combustion engine. ठीक है, तो एक ब्रीफ आपको Introduction मिल गया होगा कि इंटरनल कंबशन इंजन्स किस तरीके से काम को या एनर्जी को प्रोड्यूस करने में और प्रोवाइड कराने में हेल्प करते हैं। ठीक है, तो ये हमको आईसी इंजन की पूरी डिटेलिंग, कंस्ट्रक्शन, कितने टाइप्स हैं इसके, किस तरीके से वर्क करता है, थ्योरेटिकली इसकी क्या, कौन-कौन से प्रोसेसेस इसमें इन्वॉल्व होते हैं। प्रोसेसेस का मतलब, जैसे आपने थर्मोडायनेमिक्स में कुछ प्रोसेसेस पढ़े होंगे, आपने पढ़ा होगा एक आइसोबारिक प्रोसेस होता है, एक आइसोकोरिक प्रोसेस होता है, एक एडियाबैटिक प्रोसेस होता है। तो इन्हीं अलग इन्हीं अलग-अलग प्रोसेसेस से मिलके साइकिल बनती है और उसी साइकिल पे ये वर्क करता है। कुछ साइकिल थर्मोडायनेमिक साइकिल बनती है जिस साइकिल से ये हमारा इंजन चलता रहता है। तो इसकी पूरी थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट और पूरी वर्किंग विद कंस्ट्रक्शन ये हमको इस यूनिट में पढ़नी है। इसके साथ हमारा दूसरा पार्ट इसका है आरएसी। आरएसी का फुल फॉर्म आपको बताया अभी, रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग। ठीक है, रेफ्रिजरेशन से मतलब क्या है? रेफ्रिजरेशन आपको पता होगा किसी भी पर्टिकुलर स्पेस को ठंडा रखना या उसके इन्वायरमेंट से इसका टेम्परेचर लो बनाए रखना, इसी चीज़ को बोलते हैं रेफ्रिजरेशन। ठीक है, एयर कंडीशनिंग में इसके साथ थोड़ी ह्यूमिडिटी वगैरह भी कंट्रोल कर लेते हैं। ठीक है, इसकी एयर को कंडीशन कर लेते हैं, एयर का टेम्परेचर के साथ और भी चीज़ें कंडीशन कर लेते हैं। ठीक है, तो करीब करीब सिमिलर चीज़ें हैं रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशनिंग, थोड़ा बहुत डिफरेंस है, वो जब डिटेल में जाएँगे तो देखेंगे। तो रेफ्रिजरेशन में भी हम एक प्रॉपर सिस्टम के थ्रू टेम्परेचर को ड्रॉप करते हैं, किसी सिस्टम का या किसी पर्टिकुलर स्पेस का टेम्परेचर हम पर, परमानेंटली ड्रॉप करके रखते हैं। वैसे तो अगर हम थोड़ी देर के लिए टेम्परेचर ड्रॉप करके रख लें, मान लो किसी तरीके से हमने एक स्पेस का टेम्परेचर ड्रॉप कर दिया और छोड़ दिया, तो थोड़ी देर के बाद क्या होगा, यहाँ का टेम्परेचर एनवायरनमेंट से कम है तो एनवायरनमेंट से इसके अंदर हीट प्रोड्यूस हो, हीट सप्लाई होने लगेगी, क्योंकि हीट का तो नेचर है कि वो हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ फ्लो करती है। थोड़ी देर के बाद आप पाएँगे कि इस सिस्टम का टेम्परेचर वापस से क्या हो गया, एनवायरनमेंट टेम्परेचर के बराबर हो गया। तो बार इसका, इसके टेम्परेचर को लगातार एनवायरनमेंट से लो रख, बनाए रखने के लिए हमें क्या करना होता है कि इसके अंदर से हीट को लगातार बाहर की तरफ सप्लाई करना होता है। ठीक है, जितनी हीट बाहर से अंदर आ रही है करीब करीब उतनी ही हीट अगर हम अंदर से बाहर करने में सफल हो जाते हैं तो इसका टेम्परेचर एनवायरनमेंट से लो बरकरार रहेगा। तो इस काम को करने के लिए एक प्रॉपर सिस्टम होता है और वो सिस्टम भी किसी कॉन्सेप्ट पे काम करता है, किसी थर्मोडायनेमिक ग्राउंड पे काम करता है, वो सारी चीज़ें क्या हैं, इसका बैकग्राउंड क्या है और ये कैसे वर्क करता है, किन कॉन्सेप्ट्स पे चलता है, किस थर्मोडायनेमिक साइकिल पे ये काम करता है, कौन-कौन से प्रोसेसेस इसमें इन्वॉल्व होते हैं, थर्मोडायनेमिक प्रोसेसेस इसमें कौन-कौन से इन्वॉल्व होते हैं, वो हम इस यूनिट में पढ़ेंगे। फिर थर्ड यूनिट आपकी आती है Introduction to fluid mechanics and application. ये एक मैकेनिकल इंजीनियरिंग का ये भी एक बड़ा इम्पोर्टेंट एलिमेंट है फ्लूइड मैकेनिक्स। इसमें भी देखिए वर्ड मैकेनिक्स आ रहा है, बट यहाँ पे मैकेनिक्स जो हमको पढ़नी है फ्लूइड की पढ़नी है, ठीक है। यहाँ पे जो मैकेनिक्स पढ़नी है वो सॉलिड की पढ़नी है। तो होता यह है कि सॉलिड मैकेनिक्स क्या है, मैकेनिक्स है फोर्स और उसके इफेक्ट की स्टडी। तो सॉलिड्स में जब हम फोर्स लगाते हैं तो वो किसी और तरीके से बिहेव करता है, और जब हम फ्लूइड पे कोई फोर्स लगाते हैं तो फ्लूइड कुछ और तरीके से बिहेव करता है। तो चूँकि सॉलिड और फ्लूइड का बिहेवियर फोर्स लगाने पे अलग-अलग है, इसलिए फ्लूइड की मैकेनिक्स अलग होती है, उसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स अलग होते हैं, गवर्निंग इक्वेशंस अलग होती हैं और सॉलिड की अलग होती हैं। तो फ्लूइड की मैकेनिक्स का भी हमको थोड़ा सा यहाँ आइडिया लेना होगा। इसकी, इसके अंदर जैसे आपने पढ़ा होगा बर्नौलीज इक्वेशन, कंटिन्यूटी इक्वेशन, वो सारी चीज़ें आपको फ्लूइड मैकेनिक्स में पढ़नी है। उस पर बेस न्यूमेरिकल वगैरह हैं, ये सारे आपके फ्लूइड मैकेनिक्स में आते हैं। फिर इसके एप्लीकेशंस, अब फ्लूइड मैकेनिक्स के एप्लीकेशंस क्या हैं? फ्लूइड के एप्लीकेशन जितने भी हाइड्रोलिक आप देख रहे हैं प्रेसेस हैं, हाइड्रोलिक एक्चुएशन सिस्टम्स हैं, पंप हैं, टरबाइंस हैं, ये सब जब आप ये, ये कॉन्सेप्ट जानेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये सारे इंस्ट्रूमेंट्स कैसे काम करते हैं, ठीक है। तो एप्लीकेशन वाले पार्ट में हमको पढ़ना है पंप, टरबाइन और कुछ एक्चुएशन सिस्टम्स, ठीक है, जैसे हाइड्रोलिक लिफ्ट हो गई, हाइड्रोलिक प्रेस हो गई, एक्चुएशन सिस्टम्स। थोड़ा सा इसका एप्लीकेशन पार्ट पे भी हम जाएँगे। Then comes over your measurements and control system. अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेजरमेंट इंजीनियरिंग के अंदर। जब भी आप आ, किसी भी सिस्टम को इवेल्युएट कर रहे हैं या डिज़ाइन कर रहे हैं या उसकी टेस्टिंग कर रहे हैं तो क्वांटिटीज़ कितनी मात्रा में होनी चाहिए या क्या वैल्यू होनी चाहिए वो पता होना ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल आपने एक चेयर ही डिज़ाइन करनी है, सिंपल सी चेयर डिज़ाइन करनी है कि भाई चेयर पे इतने लोग, चेयर पे इतना, इतना लोड हमको चेयर पे होना चाहिए, लेट से सिक्सटी न्यूटन का लोड आ, कम से कम हमको अपनी चेयर पे चाहिए। तो उसके लिए हमको लेग कितने ज़्यादा थिक रखने हैं या इस लेग के अंदर इसकी क्या स्ट्रेंथ है, कितना स्ट्रेस ये झेल सकता है, ये स्ट्रेस अगर हम मेज़र नहीं कर पाएँगे तो हम ये चेयर डिज़ाइन नहीं कर सकते, ठीक है। तो किसी भी मैकेनिकल सिस्टम में मेज़रमेंट का बहुत ज़्यादा रोल है। अगर आप चीज़ों को मेज़र नहीं कर सकते हैं तो आप उसकी डिज़ाइनिंग नहीं कर सकते, आप उसकी टेस्टिंग नहीं कर सकते, आप उसके बारे में कोई भी प्रडिक्शन नहीं कर सकते, आप कोई भी कैलकुलेशन नहीं कर सकते। तो चूँकि मैकेनिकल इंजीनियरिंग में बहुत सारी कैलकुलेशंस इन्वॉल्व होती हैं और वो कैलकुलेशंस बेस्ड होती हैं चीज़ों की मेज़रमेंट्स पे, ठीक है। तो मेज़रमेंट्स, मेज़रमेंट आपका टॉपिक या यूनिट फोर में है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। फॉर एग्जांपल आप किसी सिस्टम का प्रेशर ही मेज़र करना चाहते हैं तो प्रेशर मेज़रमेंट जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो कौन से कॉन्सेप्ट पे काम करते हैं, टेम्परेचर मेज़रमेंट कौन से कॉन्सेप्ट पे काम करता है, वो सब आपको पता होना चाहिए। तो मेज़रमेंट में बेसिकली आपको प्रेशर का मेज़रमेंट, टेम्परेचर का मेज़रमेंट, स्ट्रेन का मेज़रमेंट, फोर्स का मेज़रमेंट, ये सारी चीज़ें आपको मेज़रमेंट सिस्टम में इन सबको मेज़र करना आपको बताया जाएगा और ये कौन से कॉन्सेप्ट पे काम करते हैं वो सब चीज़ें आपको इसमें मिलेंगी। Then आता है कंट्रोल सिस्टम। अब बहुत सारे सिस्टम जो हैं वो ऑटोमेशन का ज़माना है, चीज़ें कंट्रोल सिस्टम के थ्रू चल रही हैं, ऑटोमेटिक कंट्रोल चल रहा है। तो थोड़ा सा कंट्रोल सिस्टम का भी आइडिया लें कि कोई भी सिस्टम जब हम ऑटोमेशन करते हैं या कंट्रोल्ड वे में उसको हम परफॉर्म करते हैं तो वो कैसे कंट्रोल सिस्टम कैसे काम करता है। तो ये जब देखेंगे, जब टॉपिक आएगा तब इसको डिटेल में इसकी बात करेंगे। यूनिट फिफ्थ फिर आपकी आ जाती है मेकाट्रॉनिक्स। अब ये थोड़ा सा एडवांस एप्लीकेशन बेस्ड टॉपिक है, कंटेम्प्रेरी भी है। आपको पता है कि इस समय इंटरनेट ऑफ थिंग्स कितना ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है और कितना ज़्यादा यूज़ में आ रहा है। आजकल आपको अपनी गाड़ी स्टार्ट करनी है तो आपको सेल्फ चाबी लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप दूर रह कर रिमोट एरिया से आप उसको एक सिग्नल भेज सकते हैं जिसके थ्रू गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। आपको एसी ऑन करना है घर पहुंचने से पहले, आप रिमोट के थ्रू या अपने स्मार्टफोन के थ्रू सिग्नल भेज के एसी को स्विच ऑन या स्विच ऑफ कर सकते हैं। तो ये चीज़ें होती हैं जब हमारे मैकेनिकल सिस्टम्स में कुछ ऑटोमेशन होता है। ऑटोमेशन किससे होता है? ये हमारा मैकेनिकल सिस्टम है और इसको, इसके अंदर जब हम इनकॉर्पोरेट कर देते हैं इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, तो इस इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस मैकेनिकल सिस्टम में जब आप इनकॉर्पोरेट कर देते हैं तो आप सिग्नल देते हैं, सिग्नल रीड करता है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस और वो फिर मैकेनिकल सिस्टम को आपके ऑन या ऑफ करता है या रेगुलेट करता है। तो ये वर्ड बेसिकली बना ही है मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स से। मैकाट्रॉनिक्स बनता है मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स से।
ठीक है, तो इसके अंदर सेंसर्स हो गए, ट्रांसड्यूसर्स हो गए, या दुनिया भर की mechanical chain systems, kinematic chains, gear arrangements, ये सारी चीज़ें आप बहुत ज़्यादा आप इससे फेमिलियर नहीं है तो मैं आपको बहुत ज़्यादा इसका ग्राउंड नहीं दे सकता हूँ। ये जब हम सब्जेक्ट में जाएंगे तभी आप इसकी टर्मिनोलॉजी समझेंगे और तब आप इस सब्जेक्ट के बारे में समझेंगे। ठीक है, तो मैकेट्रॉनिक्स में बेसिकली आप अभी इतना समझ लो कि मैकेनिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स का ये की, का हाइब्रिड एक, एक ये फॉर्म है मेकाट्रॉनिक्स। दोनों ही कंसेप्ट्स इसमें यूज़ होते हैं, कैसे यूज़ होते हैं, सिस्टम कैसे रन करते हैं, ये सारी चीज़ें जब आप ये सिलेबस, जब आप ये टॉपिक पढ़ाया जाएगा तब आपको समझ में आएगी। तो इस तरीके से पांच यूनिट के अंदर आपको fundamental of mechanical engineering and mechatronics subject के ये पांच यूनिट्स हैं और इन पांच यूनिट्स में आपको करीब करीब मैकेनिकल इंजीनियरिंग के जितने भी बेसिक फंडामेंटल्स हैं वो सारे के सारे इसमें कवर होंगे। ठीक है, तो Introduction पार्ट में अभी इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम यूनिट वन से स्टार्ट करेंगे, introduction to mechanics of solids. ठीक है, अभी के लिए इतना ही।